सात साल से अलग रह रहे पति पत्नी परिवार परामर्श की मदद से हुए एक। सात प्रकरणों में हुआ राजीनामा, दस प्रकरणों की हुई काउंसलिंग। shivpuri में स्थानीय पुलिस कंट्रोल रूम में आयोजित परिवार परामर्श केंद्र के शिविर में सुनवाई योग्य दस प्रकरणों में से सात में राजीनामा कराने में सफलता प्राप्त हुई है। समझौता न हो पाने वाले तीन प्रकरण महिला प्रकोष्ठ को वापस कर दिए गए हैं। shivpuri पुलिस कप्तान रघुवंश सिंह भदौरिया की पहल और निर्देशन में चलाए जा रहे परिवार परामर्श के शिविरों में आपसी समझौतों कराकर परिवार को टूटने से बचाने का अनुकरणीय काम जिला पुलिस परिवार परामर्श केंद्र के द्वारा सफलतापूर्वक किया जा रहा है। इसी क्रम में आयोजित इस माह के शिविर में सात प्रकरणों में समझौते की उल्लेखनीय सफलता प्राप्त हुई है। इस शिविर का रोचक प्रकरण एक ऐसे पति पत्नी का था जो व्यक्ति तीन वर्ष से अलग रह रहे थे। जहां पति चंबल संभाग के एक पुलिस अधीक्षक का गनर था, वहीं पत्नी अपना सिलाई कर करैरा में गुजर बसर कर रही थी। ये दोनों विगत तीन वर्ष से अलग रह रहे थे और झगड़े की वजह एक दूसरे पर शक करना था। परामर्शदाताओं के कुशल समझाए से इन दोनों पति पत्नी के बीच जहां शक की गुंजाइश को समाप्त किया गया, वहीं सौहार्दपूर्ण वातावरण में एक दूसरे का राजीनामा संपन्न कराया गया। अब पति पत्नी एक साथ रहेंगे और अपने बच्चों को शहर के स्कूल में पढ़ाएंगे। इस प्रकरण में बेटी पिता के साथ रह रही थी तो बेटा मां के साथ रह रहा था। बैराड़ निवासी राजेश का विवाह पोहरी की राम कुमारी से हुआ था और उनके विवाह को पंद्रह वर्ष हो गए थे, जिसमें दस साल का बेटा और नौ साल की बेटी भी है। इन दोनों के बीच आपसी मोहवाद विवाद में बदल गया था, जिसके चलते पत्नी पति से अलग डेढ़ साल से मायके में रह रही थी, जहां पति लॉन्ड्री का काम करके अच्छा कमाता खाता था, वहीं पत्नी भी अपने व्यक्तिगत काम करके धन अर्जित करती थी। परामर्शदाताओं की समझाई इसका असर ऐसा हुआ कि न केवल दोनों में राजीनामा संपन्न हुआ, बल्कि पति कंट्रोल रूम से ही अपनी पत्नी को साथ लेकर बैराड़ चला गया। एक अन्य प्रकरण में shivpuri निवासी बबीता का विवाह राकेश के साथ हुआ था। दोनों ही पति पत्नी बेहद पढ़े लिखे थे। जहां पति आर्किटेक्ट था, वहीं पत्नी भी उच्च शिक्षित महिला थी। विवाह के मात्र छह महीने हुए हैं और एगो को लेकर दोनों के साथ बीच समस्या हो गई, लेकिन परामर्शदाताओं के कुशल परामर्श से दोनों के बीच जो समस्या थी वह दूर हो गई और विवाह के छह माह के भीतर बिखरने जा रहा घर बच गया। इस शिविर में पुलिस अधीक्षक रघुवंश सिंह भदौरिया, जिला संयोजक आलोक एम इंदौरिया, महिला थाना Shikha Tiwari, S H H S Chauhan, doctor Iqbal, Bharat ji Agarwal आदि कई स्टाफ मौजूद।